हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल DK PathShala में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज वीडियो में बात करने वाले हैं हम vdo re exam date के बारे में, 2018 वाला। अभी दोस्तों थोड़ी देर पहले एक वीडियो में अपलोड किया था, उसमें साउंड नहीं आ रही थी, इस इस वजह से इस वीडियो को आपको दोबारा बनाना पड़ रहा है, ठीक है। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, देखिए आपको याद होगा, अब बच्चों को कुछ बच्चों का सवाल ये भी आता है कि सर वीडियो की नई भर्ती कब आएगी, तो मैं आपको बता दूं तो सबसे पहले जो भर्ती आपकी आने वाली है वो आपकी आएगी ए जी टी ए की। उसके बाद भर्ती आपकी आएगी, या तो भर्ती आपकी बी पी ओ की होगी यानी विलेज पंचायत ऑफिसर की, और या फिर आपकी होगी जूनियर असिस्टेंट की। इन दो में से कोई एक विज्ञापन आपका जारी होगा। और उसके बाद क्या होगा, उसका तीसरा जो विज्ञापन आपको जारी होगा, फिर वो विज्ञापन आपको जारी होगा पेट 2023 वाला, पूरी संभावना यही है। और उसके बाद चौथा विज्ञापन आपका जारी होगा या तो बी पी ओ का और जूनियर असिस्टेंट, इन दोनों में जो आपका बच जाएगा उसका विज्ञापन आपका जारी होगा, ठीक है। और उसके बाद नंबर आपका आएगा, हो सकता है वीडियो भर्ती का, यानी अगर देखा जाए तो कम से कम वीडियो भर्ती जो आपकी जुलाई से पहले तो चांस आने का बहुत कम है, जुलाई से पहले मुश्किल है, जुलाई से पहले नहीं। क्यों देखिए जो ए के विज्ञापन यहाँ देखिए मार्च के लास्ट में मैं, मैंने पहले आपको बताया कि 25 मार्च से लेकर 10 अप्रैल के बीच में इसके आने की संभावना है। फिर दोनों में से इनमें से एक विज्ञापन आएगा, फिर पैट का आएगा, फिर इनमें से एक आएगा जो बच जाएगा दोनों में से, और फिर आपका वीडियो का आएगा। और दोस्तों साथ ही आपको बता दें कि जो भी स्टूडेंट आप वीडियो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैंने एक 60 डेज का स्टडी प्लान बनाकर तैयार किया है, 60 डेज स्टडी प्लान। यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, डेली रात को 8 बजे एक वीडियो आपको प्रोवाइड कराई जाती है, जिसमें आपको अगले दिन का आपका प्लान होता है, क्या क्या आपको पढ़ना है अगले दिन। और दोस्तों ये प्लान आपका स्टार्ट हुआ है 14 मार्च से लेकर के बारह बारह मई तक चलने वाला है, यानी 60 डेज का। और जिसमें आपको डेली 6 से लेकर के 8 घंटे की स्टडी करनी है, इससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है। तो इसको आप फॉलो कर सकते हो चाहो तो, ठीक है। क्योंकि देखिए 12 मई का जब भी आपका एग्जाम होगा तो उसमें केवल आपको रिवीजन करना है, कुछ भी नया आपको नहीं पढ़ना है। और अब बात करते हैं इसके एग्जाम डेट के बारे में। आपको दोस्तों याद होगा 2 दिन पहले कुछ बच्चे आपके आयोग गए हुए थे, तो वहाँ पर सचिव साहब से मुलाकात हुई थी। तो उन्होंने जो बोला था, उन्होंने ये बोला था कि जो हमारी कोशिश है कि अप्रैल के लास्ट में और या मई के स्टार्टिंग में हम जो है वीडियो का री एग्जाम करा लेंगे। लेकिन दोस्तों मुझे यकीन नहीं कि इस टाइम पे आपका एग्जाम हो पाएगा। अगर मुझसे पर्सनली पूछा जाए तो जो आपका एग्जाम है वो कम से कम 20 मई से पहले तो आपका नहीं हो रहा है, पहले नहीं। अब ये क्यों नहीं हो रहा है इसका मैं आपको रीज़न बताता हूँ। क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा अभी तक जो आपका बजट है वो भी आपका पास नहीं हुआ है वीडियो एग्जाम के लिए। मैंने आपको पहले ही बोला था दो, दो से तीन महीने पहले, आपको याद होगा बहुत सारे यूट्यूब चैनल बोल रहे थे कि बजट पास हो गया है, वो सितंबर अक्टूबर में बोल रहे थे, ठीक है, बहुत बड़े बड़े चैनल। लेकिन मैंने उसी समय आपसे बोला था कि अभी तक बजट नहीं मिला है आयोग को, और ये बजट मिलने की संभावना बताई थी मैंने वित्तीय वर्ष में बताई थी आपको, अगले वित्तीय वर्ष में, यानी संभावना कि अप्रैल के महीने में आपका बजट जो है मिल जाएगा। और फिर क्या होगा, फिर आपकी एजेंसी का गठन होगा, और फिर एजेंसी भी कम से कम लगभग मांग चलोगे एजेंसी आपका एक महीने का समय लेगी आसपास में एग्जाम कराने के लिए। तो देखिए एडमिट कार्ड के बाद तैयार होंगे बन के, उसमें कुछ नया नहीं करना है इनको, ठीक है। कौन कौन बच्चे देने वाले पेपर, जिनका लास्ट टाइम एडमिट कार्ड जारी हुआ था उन्हीं बच्चों का इस बार भी आपका एडमिट कार्ड जारी होगा। और इसके बाद फिर आपका एग्जाम होगा।
जो मई लास्ट में या आपको जून के स्टार्टिंग में हो सकता है। और दोस्तों मैं साथ ही आपको एक चीज़ बता दूँ, देखिए जो भी स्टूडेंट आप लखनऊ के आसपास के एरिया में रहते हैं तो आप कोशिश करें कि हफ्ते में कम से कम एक भी एक दिन आप आयोग जरूर जाएँ। क्यों जाएँ? क्योंकि आपको पता हो जो इस समय सचिव है आपके यूपी ट्रिपल सी में बहुत जल्दी आने की मांग चलो लगभग दो महीने के आसपास में इनका आपका ट्रांस इनका यहाँ से आपका ट्रांसफर होने वाला है, यानी ये यूपी ट्रिपल सी से जाने वाले हैं। तो नए सचिव आएंगे तो फिर पता ही होगा जब नया कोई आप कहीं भी किसी किसी ज्वाइनिंग होती है तो किस तरह से काम करता है कोई इंसान हो, ठीक है। दो चार महीने तो कुछ काम होता ही नहीं है। यानी कि देखिए अगर सचिव साहब ने अपना जाने से पहले अगर एग्जाम डेट आपकी घोषित कर दी वीडियो की तो अच्छी बात है। अगर इतना मान लो अगर इन्होंने आपकी एग्जाम डेट घोषित नहीं की और इनका ट्रांसफर हो गया यहाँ से चले गए यूपी ट्रिपल सी से, तो फिर पाँच छः महीने कम से कम एग्जाम भूल जाइए फिर आप, जो हकीकत है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इसलिए आप दबाव बनाइए, आयोग जाते रहिए हर हफ्ते कम से कम हफ्ते में एक दिन, ठीक है, जिससे कि आपकी एग्जाम डेट जल्दी आपकी घोषित हो पाए। तो ये दोस्तों आपको बताना था, यानी कि आप देखिए मान चलिए जो मैंने आपको स्टडी प्लान दिया है कि बारह मार्च तक आप अपना जो कोर्स है वो कंप्लीट कर लें, बारह मई तक सॉरी, ठीक है। उसके बाद जितना भी आपको समय मिले दस दिन का बीस दिन का, उसमें केवल आपको रिवीजन करना है, कुछ भी आपको नया नहीं पढ़ना है। क्यों दोस्तों मेरे साथ मेरे पास कई बच्चों के मैसेज आते हैं कि हम सर हम दो बार तैयारी हो गई, तीन बार हो गई, तो आप खुद सोचो कि आप उनसे कितना पीछे हो, क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे हैं जो दो तीन बार अपनी तैयारी कर सक-, कर चुके हैं वीडियो एग्जाम की। क्यों देखिए अगर आपका पेट आपका एग्जाम अच्छा नहीं हुआ, चाहे दो हज़ार बाईस वाला हो चाहे दो हज़ार इक्कीस वाला हो, तो यही आपके पास अच्छा मौका है नौकरी पाने का, ठीक है। क्योंकि अगर आप अगले पेट का इंतजार करोगे पेट दो हज़ार तेईस का, तो उसका एग्जाम अक्टूबर नवंबर से पहले होगा नहीं आपका, और इससे जो भी आपकी भर्ती निकलेंगी वो आपकी जून जुलाई के बाद निकलेंगे दो हज़ार चौबीस में। ये चीज़ आपको समझनी होगी, ठीक है। Thank you for watching.